आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's start. Let x is equals to x belongs to natural number, x greater than equal to 1 and less than is equals to 8. तो A 1 2 3, B 2 4 6, C 1 3 5 7, then A complement is equals to option A, option B, option C और ऑप्शन D हमें गिवन है। तो अगर सपोज हमारे पास ये एक हमने ले लिया एक यूनिवर्सल सेट, तो हमें क्या बोला गया, एन एक्स क्या है हमारे पास, नेचुरल नंबर, यानी एक्स बिलोंग्स टू एन, और कहाँ से कहाँ तक है, 1 से लेके 8 तक। तो यानी कि ये एक तरह हमारा यूनिवर्सल सेट है। तो इसमें क्या क्या आ जाएगा, 1 2 3 4 5 6 7 और 8। तो अब उन्होंने बोला है सेट ए है, एक हमारे पास बी है और एक सी है। तो ए में हमारे पास ए, एक हमने बना लिया बी और एक हमने बना लिया अपना हमारा एक सेट सी। तो जो ए सेट में है जो उसमें हमें क्या गिवन है, 1 2 3 1 2 और 3। और बी सेट में क्या गिवन है, 2 4 और 6। और सी में क्या गिवन है, 1। तो 1 यहाँ कॉमन है तो 1 भी इधर आ जाएगा, 1 3 5 और 7, और हम 1 यहाँ से हटा देंगे, ठीक है, क्योंकि 1 हमारा कॉमन आ रहा है ए और उसके अंदर जो दोनों के बीच में वो हो गए हमारे पास कॉमन वाले, और जो अकेले यहाँ, यहाँ पे हैं यहाँ पे तो वो हो गए सेट बी और सी के अपने अपने। तो हमने बताना है ए में हमारे पास क्या है, 1 2 और 3। तो हमने निकालना क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट। ए कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, जो से एलिमेंट हमारे ए में नहीं आते। तो कौन कौन से नहीं आते, 1 2 3 आता है ए में, उसको छोड़ के हमारे पास क्या बच गए, 4 5 6 7 और 8, क्योंकि हम ये यूनिवर्सल वाले में से देखेंगे। तो कौन से आ गए हमारे पास, जो ए कॉम्प्लीमेंट में आ गए हमारे पास 4 5 6 7 और 8, ये सारे हैं जो हमारे सेट ए में नहीं आते। तो ये हो गया इसका ए कॉम्प्लीमेंट। तो ये हमारा कौन से ऑप्शन के साथ मैच हो रहा है, ऑप्शन बी। तो क्या आंसर आ गया हमारे पास, option B. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।